जय हिंद। एक भारत माँ का बेटा जो शहीद होने के बाद भी पिछले साठ सालों से लगातार ड्यूटी में है, उसका प्रमोशन भी होता है और हर साल छुट्टी में भी भेजा जाता है, जिसे देश की आर्मी के जनरल तक सल्यूट करते हैं। आखिरकार कौन है वो सैनिक और उन्होंने ऐसा क्या किया जिसके लिए उन्हें इतनी इज्जत दी जाती है? जी हाँ, ये कहानी है बहादुर सैनिक राइफलमैन जसवंत सिंह रावत की। जसवंत सिंह रावत, जिन्होंने अकेले बहत्तर घंटों तक चीनी फौज का मुकाबला किया था और 300 चीनी सैनिकों को अकेले मार गिराया था। जसवंत सिंह रावत के अदम्य साहस और अतुलनीय पराक्रम के लिए उन्हें आज भी इतना सम्मान दिया जाता है। तो आइए देखते हैं कैसे जसवंत सिंह रावत ने अकेले चीन की इतनी बड़ी सेना का बहत्तर घंटों तक कैसे मुकाबला किया। जसवंत सिंह रावत का जन्म उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल ज़िले में 19 अगस्त 1941 को हुआ था। वह गढ़वाल राइफल की चौथी बटालियन में राइफलमैन के पद पर सेवारत थे। उनकी बटालियन 1962 के युद्ध के दौरान अरुणाचल प्रदेश के तवांग डिस्ट्रिक्ट के नूरानाग में तैनात थी। 1962 का भारत चीन युद्ध अंतिम चरण में था। भारत और चीन की लगभग 1000 किलोमीटर से लंबी सीमा पर 14000 फीट अल्टीट्यूड से भी ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित अरुणाचल प्रदेश, जो पूरे साल कटकटाती ठंड, नुकीले धारदार पहाड़ और लो ऑक्सीजन क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, जिसमें लड़ना तो दूर, चार कदम चलना भी मुश्किल है। वहाँ पर हमारे सैनिक लड़ रहे थे। चीनी सैनिक भारत की ज़मीन पर कब्जा करते हुए हिमालय की सीमा पार करके आगे बढ़ रहे थे। चीनी सैनिक अरुणाचल के तवांग से आगे आ चुके थे। भारतीय सैनिक चीनी सैनिकों का डटकर मुकाबला कर रहे थे। चीनी सैनिकों से फोर गढ़वाल राइफल्स लोहा ले रही थी। फोर गढ़वाल राइफल्स जसवंत सिंह की बटालियन थी। लड़ाई के बीच में ही संसाधनों और जवानों की कमी का हवाला देते हुए बटालियन को वापस बुला लिया गया। लेकिन जसवंत सिंह और उनके साथी लांस नायक त्रिलोकी सिंह नेगी और भोपाल नहीं लौटे। लांस नायक त्रिलोकी सिंह और भोपाल गोसाई चीन की भारी गोलाबारी में शहीद हो गए। स्थानीय लोगों के अनुसार जसवंत सिंह ने अरुणाचल प्रदेश की मिनसा जनजाति की दो लड़कियों नूरा और सेला की मदद से तीन स्थानों पर मशीन गन रखी। उन्होंने ऐसा चीनी सैनिकों को भ्रम में रखने के लिए किया ताकि चीनी सैनिक यह समझते रहें कि भारतीय सेना बहुत बड़ी संख्या में है। जसवंत सिंह नूरा और सेला की मदद से तीनों जगह भाग भाग कर फायरिंग करते रहे। इस तरह वह चीनी सैनिकों को बहत्तर घंटे यानी तीन दिन तक चकमा देने पर कामयाब रहे। इसमें भारी संख्या में चीनी सैनिक मारे गए, लेकिन दुर्भाग्य से जसवंत सिंह को राशन पहुँचाने वाले आदमी को चीनी सैनिकों ने पकड़ लिया, जिसने चीनी सैनिकों को जसवंत सिंह के बारे में सारी जानकारी दे दी। इसके बाद चीनी सैनिकों ने 17 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को जसवंत सिंह को चारों तरफ से घेर कर हमला किया। इस हमले में सेला मारी गई और नूरा को जिंदा पकड़ लिया। जब जसवंत सिंह को यह एहसास हो गया कि उनको पकड़ लिया जाएगा तो उन्होंने युद्धबंदी से बचने के लिए खुद को एक गोली मार ली और शहीद हो गए। सीला की याद में यहाँ एक जगह का नाम सीला पास रखा गया। चीनी सेना को इतनी नफरत हो गई थी कि वो जसवंत सिंह का सर काटकर अपने साथ ले गए।
लड़ाई समाप्त होने के बाद चीनी सरकार जसवंत सिंह की इस बहादुरी से प्रभावित होकर जसवंत सिंह का पीतल का बना हुआ सर भारत को भेंट किया। जिस चौकी पर जसवंत सिंह ने आखिरी लड़ाई लड़ी थी, उस चौकी का नाम अब जसवंतगढ़ रख दिया गया है और यहाँ पर उनकी याद में एक मंदिर बनाया गया है। इस मंदिर में जसवंत सिंह की मूर्ति लगी हुई है। मंदिर में उनसे जुड़ी चीज़ों को सुरक्षित रखा गया है। पाँच सैनिकों को रोज उनके कमरे में तैनात किया जाता है। ये पाँच सैनिक उनके लिए सुबह साढ़े चार बजे बेटी, दोपहर का नाश्ता और शाम को खाना रखते हैं। जसवंत सिंह एकमात्र ऐसे सैनिक हैं जिनके शहीद होने के बावजूद उनके नाम से पहले शहीद शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाता है और माना जाता है कि वो ड्यूटी पर हैं। जसवंत सिंह को अब भी प्रमोशन और छुट्टी दी जाती है। वह सिपाही से प्रमोट होकर अब मेजर जनरल बन गए हैं। जसवंत सिंह के घर वाले छुट्टी अप्लाई करते हैं। छुट्टी सैंक्शन होने पर उनका फ़ोटो सम्मान के साथ उनके घर ले जाया जाता है और छुट्टी समाप्त होने पर उनकी फ़ोटो वापस जसवंतगढ़ में रख दी जाती है। सेना के जवानों का मानना है कि वो अब भी उनकी आत्मा चौकी पर रक्षा करती है और अगर कोई जवान ड्यूटी के दौरान सो जाता है तो वो जगा देते हैं। भारत माता के इस वीर के अदम्य साहस और पराक्रम को पूरा देश सैल्यूट करता है। जय हिंद।